Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelve. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहाँ पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमीत कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे Chapter 4, जिसका नाम क्या, नाम क्या था, सिंपल इक्वेशन। ये चैप्टर हम पूरे तरीके से कंप्लीट कर चुके हैं, हर एक टॉपिक भी पढ़ चुके हैं एंड उससे रिलेटेड हम एक्सरसाइजेस भी सॉल्व कर चुके हैं एंड उसके बाद हम एमसीक्यूज़ भी पढ़ चुके हैं। तो अब जैसे कि मैंने आपको बोला था हम क्या लेकर आएंगे, most important questions. तो आज हम क्या पढ़ेंगे, most important questions जो आपको एग्जाम्स में आ सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, write the following statement in the form of equations. मतलब हमें क्या बताना है, ये स्टेटमेंट्स हमें दे के रखी है और हमें इस स्टेटमेंट को देखते हुए बनानी क्या है, इक्वेशंस बनानी है। ठीक है, समझ में आया। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमें क्या दिख रहा है, the sum of four times a number and five gives a number five times of it. Equations बनाना मैंने आपको बहुत अच्छे से सिखाया था चैप्टर में, ठीक है। पूरा चैप्टर ही इक्वेशंस रिलेटेड है। इक्वेशंस कैसे बनाते हैं, इक्वेशंस को सॉल्व कैसे करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू कैसे निकालते हैं एंड उसमें मैंने आपको दो मेथड से भी सिखाया था, transposing method and basic method. तो प्लीज़ जाके आप वो वीडियोस देखिए ताकि आप एम आई क्यूज़ बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जैसे कि बोला है सम ऑफ, सम का मतलब आपको पता है ऐड होने वाला है, ठीक है। Sum of four times a number, four times a number, times का मतलब मैंने आपको बताया था मल्टीप्लिकेशन होता है। नंबर हमें नहीं पता है, नंबर हम एन मान लेते हैं। सपोज हमने क्या माना, एन, ठीक है। Sum of four times a number and five, मतलब फोर एन और फाइव का क्या हो रहा है, सम हो रहा है, ठीक है, समझ में आया। गिव्स अ नंबर, तो हमें क्या मिलेगा, गिव्स मतलब क्या होता है, इक्वल टू, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, number five times of it. Five times, यहाँ पर भी टाइम्स यूज हो रहा है, मतलब फाइव टाइम्स मतलब फाइव मल्टीप्लाई होगा, किससे होगा, ऑफ it लिखा हुआ है, ऑफ it का मतलब उसी नंबर से हो जाएगा।
उसी नंबर से हो जाएगा। उसी नंबर से मतलब नंबर हमने n माना है तो यहाँ पे n आ जाएगा। मतलब फिर से एक बार समझा रही हूँ, the sum of four times a number and five, तो फोर एन, फोर एन और फाइव का क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा, क्योंकि ए नंबर बोला है और हमें नंबर नहीं पता है, हमने नंबर को क्या सपोज किया है, n सपोज किया है। टाइम्स मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, तो फोर मल्टीप्लाई बाय एन तो क्या आएगा, फोर एन आएगा। फोर एन और फाइव को जब हम प्लस कर देंगे तो gives a number five times of it, तो क्या नंबर आ जाएगा, फाइव टाइम्स ऑफ इट, मतलब इसी नंबर का फाइव टाइम्स आ जाएगा। और नंबर हमने क्या माना, एन माना, तो फाइव मल्टीप्लाई बाय एन हो जाएगा। ठीक है, एक बार फिर देखते हैं इक्वेशन कैसे बनेगी। The sum of four times a number, तो हमने क्या सपोज किया, let the number be, let the number be n, हमने क्या मान लिया, नंबर को एन मान लिया है। ठीक है, तो उसके बाद हमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, according to question, according to question क्या बोल रहा है question, the sum of four times a number, four times a number मतलब फोर मल्टीप्लाई बाय एन हो जाएगा, क्योंकि नंबर को हमने क्या माना है, एन माना है। ठीक है, एंड फाइव मतलब प्लस कर देंगे हम फाइव को, क्योंकि सम बोला गया है, तो प्लस क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ठीक है, गिव्स, गिव्स मतलब इक्वल टू आ जाएगा, gives a number five times of it, मतलब five times of it, five multiply by n हो जाएगा। फाइव टाइम्स ऑफ इट का मतलब वो नंबर की ही बात कर रहा है, ऑफ इट का मतलब वो उसी नंबर की बात कर रहा है। तो नंबर हमने एन लिया है तो फाइव टाइम्स अ नंबर मतलब फाइव मल्टीप्लाई बाय एन हो जाएगा। ठीक है, समझ में आया। तो हमारी इक्वेशन क्या बन रही है, हमारी इक्वेशन बन रही है four n plus five is equals to five n. ठीक है, आया आपको समझ में, तो आप कर लीजिए इसे नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, वन फोर्थ ऑफ अ नंबर। अब क्या बात हो रही है, वन फोर्थ की बात हो रही है, ऑफ अ नंबर, नंबर हम एक्स मान लेते हैं यहाँ में। ऑफ हमें पता है क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है, हमने क्या माना, मल्टीप्लाई का साइन लगा दिया। नंबर हम एक्स मान रहे हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। Is, is two more than five, क्या बोल रहा है, वन फोर्थ ऑफ अ जो नंबर है ना वो कितना ज़्यादा है फाइव से, दो नंबर ज़्यादा है फाइव से। मतलब अगर हम वन फोर्थ ऑफ एक्स को माइनस फाइव कर देंगे तो यहाँ पे डिफरेंस टू आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या बोल रहे हैं हमसे, जो one fourth of a number है ना वो दो नंबर ज़्यादा है किससे, फाइव से। तो जब हम one fourth of a number और फाइव का डिफरेंस निकालेंगे तो आंसर टू ही तो आएगा। समझ में आया आपको? तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, देखिए One fourth of a number की बात हो रही है तो सबसे पहले हम क्या मान रहे हैं, let let the number be x. क्या मान लिया हमने नंबर को, x मान लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं one fourth of a number, तो वन फोर्थ ऑफ x हो जाएगा। समझ में आया? ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो वन फोर्थ ऑफ x, ठीक है। Is two more than five, क्या बोल रहे हैं, जो one fourth of a number है वो दो नंबर ज़्यादा है किससे, फाइव से। अगर हमसे बोला जाए कि जो एट है, एट है वो फाइव से कितना ज़्यादा है, तीन नंबर ज़्यादा है। अगर हमसे सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए, इक्वेशन को छोड़ो, अगर हमसे बोला जाए जो एट है वो फाइव से तीन ज़्यादा है, तो हम इसे कैसे निकालेंगे, eight minus five is equals to three कर देंगे, ऐसे ही होगा। तो सेम यहाँ पे बोल रहा है जो one fourth of a number है, one fourth of a number है वो फाइव से कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा। अब समझ में आया, सिंपल मैंने करके बताया तो इक्वेशन के थ्रू कैसे होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, one fourth of x minus five is equals to क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। आया समझ में? अगर हम वन फोर्थ को x से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब वन मल्टीप्लाई बाय x करते हैं, तो यहाँ पर क्या आएगा, x अपॉन फोर आ जाएगा, यहाँ पे माइनस फाइव है एंड यहाँ पे क्या है, टू है, ठीक है। इतना समझ में आया? तो हमारी इक्वेशन क्या बन रही है, x upon four minus five is equals to two, ठीक है। समझ में आया? यहाँ पर एक और लाइन ऐड हो जाएगी, यहाँ पर एक और लाइन ऐड हो जाएगी, कौन सी होगी वो लाइन, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन को देखकर ही हमने क्या बनाई है, इक्वेशन बनाई है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे note down. A and B question हमने सॉल्व कर दिया है एंड स्टेटमेंट को देखकर हमने क्या बना ली है, इक्वेशन बना ली है, क्योंकि हमने इक्वेशन चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। कर लिया आपने नोट डाउन। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन टू। क्या बोला गया है, convert the following equations in statement form. मैंने आपको ये भी सिखाया था, सबसे सबसे पहली एक्सरसाइज ऐसी ही थी, हमें इक्वेशंस बनाने थे, पहले स्टेटमेंट को देख के इक्वेशंस बनाने थे एंड इक्वेशंस को देख के स्टेटमेंट बनाने थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो करना क्या है, आपको जल्दी से जाना है, उस वीडियो को देखना है एंड then फिर एम आई क्यूज़ पे आना है, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, हमें ये इक्वेशन देख के रखिए, हमें क्या करना है, इसे स्टेटमेंट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो हमें इक्वेशन क्या दिख रही है, five x is equals to twenty. क्या दिख रही है equation, five x is equals to twenty. तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, फाइव टाइम्स, टाइम्स का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, एंड हमें पता है फाइव एक्स मतलब five multiply by x, five times a number Five times a number x is twenty. Five times a number x is twenty, इसका मतलब क्या है, फाइव टाइम्स अ नंबर मतलब फाइव एक्स हो जाएगा। Five times a number x is मतलब होता है इक्वल टू एंड वहाँ पे क्या है ट्वेंटी, तो वही तो लिखा है यहाँ पे five x is equals to twenty, मतलब हमने स्टेटमेंट क्या बनाई है, बिल्कुल करेक्ट बनाई है। क्या होगी statement, five times a number x is twenty, ठीक है। इससे अलग स्टेटमेंट्स भी बनती है और भी स्टेटमेंट्स अगर आपको बनाना है तो आप बेशक बना सकते हो, लेकिन, लेकिन इक्वेशन को मैच होनी चाहिए, ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट देख लेते हैं बी इक्वेशन क्या बोल रही है, three y plus seven is equals to one. क्या बोल रही है, three y plus seven is equals to one. हमें पता है थ्री वाई मतलब थ्री मल्टीप्लाई बाय वाई, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं three times a number, three times a number y when added to seven, when added to seven gives, यहीं पर लिख देते हैं gives वन। क्या किया हमने, three times a number y when added to seven, three times a number y मतलब थ्री वाई हो जाएगा, टाइम्स मतलब मल्टीप्लाई होता है, यहाँ पे y की बात करी गई है, ठीक है, three y when added to seven plus seven हो जाएगा, गिव्स मतलब क्या होता है इक्वल टू, यहाँ पे इक्वल टू आ जाएगा, यहाँ पे वन, मतलब three y plus seven is equal to one. हमने यही तो इक्वेशन, यही तो इक्वेशन दे के रखी थी, हमने वैसे स्टेटमेंट बना ली। क्या दी है statement, three times the number y when added to seven gives one, ठीक है, समझ में आया। ऐसे आपको बनानी है स्टेटमेंट्स, ठीक है, तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन थर्ड। ये थोड़ा यूनिक क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छे से देखिएगा। If k plus seven is equals to ten, क्या बोला है, अगर k प्लस सेवन क्या दे के रखा है हमें, टेन दे के रखा है, find the value of nine k minus fifty. तो हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, नाइन के माइनस फिफ्टी की। तो सबसे पहले तो हमें क्या दे के रखा है, हमें क्या दे के रखा है, यहाँ पे लिख देते हैं गिवन क्या दे के रखा है हमें, k plus seven is equals to ten, ठीक है। एंड फाइंड क्या करनी है हमें, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें k की वैल्यू पता होनी चाहिए, पता होनी चाहिए कि नहीं। इस इक्वेशन की वैल्यू फाइंड करने से पहले हमें k की वैल्यू पता होनी चाहिए कि नहीं, ऑफ कोर्स पता होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, प्लस सेवन को इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे, जिस वजह से टेन माइनस सेवन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ गया सेवन तो माइनस फॉर्म में हो गया, ठीक है। समझ में आया? तो k की वैल्यू क्या आ गई है, k की वैल्यू आ गई है थ्री। क्या आई k की वैल्यू, k की वैल्यू आई है थ्री। अब हमें क्या करना है, k की वैल्यू को पुट कर देना है इसमें, क्योंकि हमें फाइंड क्या करना है, find the value of nine k minus fifty, ठीक है। तो क्या दे के रखा है, नाइन के माइनस फिफ्टी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, k की वैल्यू इसमें पुट कर देंगे, क्या होगा, नाइन मल्टीप्लाई बाय थ्री, क्योंकि k के के की वैल्यू क्या थी, थ्री थी, तो हमने यहाँ पे थ्री लिख दिया है, ठीक है, माइनस फिफ्टी। अब हम क्या कर देंगे, इसको सॉल्व कर देंगे। नाइन थ्री ज़ा कितना होता है, हमें पता है ट्वेंटी सेवन होता है, हम यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिख देंगे, ठीक है। बीच में है माइनस का साइन, यहाँ पे माइनस का साइन लग जाएगा एंड यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टी, ठीक है। अब क्या होता है, प्लस माइनस माइनस होता है, हमें अच्छे से पता है। फिफ्टी माइनस ट्वेंटी सेवन करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी थ्री आएगा। उसके बाद हम क्या देखते हैं, कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है फिफ्टी बड़ा है, उसके आगे लगा हुआ है नेगेटिव का साइन, हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, नेगेटिव का साइन। मतलब इसकी वैल्यू क्या आ रही है, नाइन के माइनस फिफ्टी की वैल्यू आई है माइनस ट्वेंटी थ्री। आया आपको समझ में? अगर आया है तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन। अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है तो आपको करना आना चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको सिखा दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे के रखा है, सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। हमें ये इक्वेशन दे के रखी है, हमें क्या करना है, सॉल्व कर देना है, ठीक है। हम कर पाएंगे सॉल्व, जैसे कि हमें दिख रहा है क्या है equation, three bracket open y minus two bracket close is equals to two bracket open y minus one bracket close minus three, ठीक है। समझ में आया? तो हमें जैसे कि पता है अकॉर्डिंग टू बोर्डमास रूल हमें सबसे पहले सॉल्व करना रहता है ब्रैकेट, पता है ना आपको। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सॉल्व कर देंगे ब्रैकेट।
क्या करेंगे, ब्रैकेट सॉल्व कर देंगे, ठीक है। क्या होगा, थ्री का मल्टीप्लाई y से भी होगा, हमें पता है अच्छे से, क्योंकि थ्री बाहर है एंड ब्रैकेट में y भी है एंड माइनस टू भी है, तो थ्री का मल्टीप्लाई y से भी होगा, थ्री का मल्टीप्लाई माइनस टू से भी हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में? ऐसे ही टू का मल्टीप्लाई y से भी होगा, टू का मल्टीप्लाई माइनस वन से भी हो जाएगा, ठीक है। कर देते हैं सॉल्व। थ्री को जब हम y से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आएगा थ्री वाई, ठीक है। एंड थ्री को जब हम माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो पहले तो हम क्या करते हैं, सिंपली मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स एंड then फिर प्लस माइनस माइनस हो जाता है, यहाँ पे लग जाएगा माइनस का साइन। इतना समझ में आया? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, टू का मल्टीप्लाई y से हो जाएगा तो यहाँ पे आएगा टू वाई, ठीक है। एंड then फिर टू का मल्टीप्लाई माइनस वन से भी करना है हमें, तो टू मल्टीप्लाई बाय सबसे पहले तो वन करेंगे, यहाँ पे आएगा टू एंड प्लस माइनस हो जाता है माइनस, यहाँ पे लग जाएगा माइनस का साइन, ठीक है। एंड साथ में क्या है, माइनस थ्री। तो अब हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है, इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे हमें थ्री वाई दिख रहा है, यहाँ पे हमें टू वाई दिख रहा है, ठीक है। हम क्या करेंगे, लाइक टर्म्स एक तरफ लेकर आ जाएंगे, मतलब थ्री वाई और टू वाई इक्वल टू के इस तरफ है, हम इस तरफ लेकर आएंगे, मीन्स एल एच एस साइड लेकर आएंगे। तो यहाँ पर पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के इस तरफ आएगा तो ये नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा, माइनस टू वाई हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? अब यहाँ पर देखिए माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, टू प्लस थ्री कर देंगे तो क्या आएगा, फाइव आएगा। एंड then फिर हम देखते हैं कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है थ्री बड़ा, उसके आगे लगा हुआ है माइनस का साइन, तो हम यहाँ पे भी लगा देंगे माइनस का साइन, ठीक है। क्या आया आंसर, माइनस फाइव। अब यहाँ पे देखिए आपको दिख रहा होगा माइनस सिक्स, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, माइनस सिक्स को माइनस फाइव वाले तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि दोनों लाइक टर्म्स एक साथ आ जाएंगे, ठीक है। तो माइनस सिक्स को जब हम R H S side transfer करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया? तो अब हम सॉल्व कर देंगे इसे, three y minus two y तो क्या हो जाएगा, three minus two one y होता है, तो हम डायरेक्ट वाई लिख सकते हैं, ठीक है। देन फिर यहाँ पे हमें दिख रहा है माइनस फाइव प्लस सिक्स, तो माइनस प्लस हो जाता है माइनस सिक्स माइनस फाइव करेंगे तो यहाँ पे आएगा वन एंड सिक्स हमें दिख रहा है पॉजिटिव फॉर्म में, हमें देखना पड़ता है कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है सिक्स है, वो भी पॉजिटिव फॉर्म में, तो वन पॉजिटिव ही रहेगा। तो y की वैल्यू क्या आई है, इक्वेशन सॉल्व करने पर y की वैल्यू आई है वन, ठीक है। आया समझ में? तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला गया है, if five is added to twice a number the result is twenty nine, find the number. हमें क्या बोला है, हमें फाइंड करना है नंबर के बारे में, एंड उससे भी पहले हमें क्या बनानी है, इक्वेशन बनानी है, ठीक है।
हमसे क्या बोला है, इफ फाइव इज एडेड, मतलब एडेड बोला तो प्लस होगा, किसमें प्लस होगा, twice a number. Twice a number, अब नंबर तो पता नहीं है, नंबर हम x मान लेते हैं, तो यहाँ पर ट्वाइस अ नंबर मतलब टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। मतलब टू एक्स में जब हम फाइव प्लस कर देंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट मतलब इक्वल टू रिजल्ट हमारा आ जाएगा ट्वेंटी नाइन, ठीक है। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले तो हम लिख देंगे let the number be, let the number be x. हमने क्या मान लिया, नंबर को x मान लिया, हमारा फेवरेट वेरिएबल, ठीक है। उसके बाद according to question, according to question, ठीक है, क्या बोल रहा है question, five is added to twice the number, twice the number मतलब टू एक्स हो जाएगा, उसमें क्या ऐड होना है, फाइव ऐड होना है, तो रिजल्ट क्या आ रहा है, रिजल्ट मतलब इक्वल टू ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। समझ में आया? इक्वेशन हमारी क्या बनी है, two x plus five is equals to twenty nine. अब हमें सिर्फ इक्वेशन पे छोड़ना है क्या, नहीं, हमें इसे सॉल्व भी करना है क्योंकि हमें नंबर की वैल्यू निकालनी है, मतलब x की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो निकाल लेंगे। अब बताइए ज़रा कौन सा मेथड यूज़ किया जाए, बेसिक मेथड या ट्रांसपोजिंग मेथड? मैंने दोनों मेथड से आपको सिखाया था। कौन सा मेथड यूज़ करें इस क्वेश्चन में? बेसिक मेथड कर ले क्या? बेसिक मेथड कर लेते हैं। एक ही क्वेश्चन में हम मेथड चेंज करते रहेंगे, ठीक है। दोनों मेथड से आपको आना चाहिए। तो बेसिक मेथड में हम जैसे कि देखते हैं यहाँ पे प्लस फाइव है तो क्या होगा, L H S and R H S दोनों साइड हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे फाइव को, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं subtract five from both sides, ठीक है। इतना समझ में आया? तो यहाँ पर क्या है, टू एक्स प्लस फाइव, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा। सेम आर एच एस साइड भी होएगा, ट्वेंटी नाइन माइनस फाइव, ठीक है। अब क्या करेंगे, plus five and minus five cancel out हो जाएगा। यहाँ पे क्या बच रहा है, टू एक्स, एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, ट्वेंटी नाइन माइनस फाइव करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी फोर आएगा। तो अब हमें इक्वेशन क्या मिल रही है, two x is equals to twenty four, ठीक है। आया समझ में? अब हम क्या करेंगे, अब हमें दिख रहा है टू किस फॉर्म में है, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, तो अब क्या हो जाएगा, L H S and R H S दोनों साइड टू को हम डिवाइड कर देंगे। यहाँ पर कर लेते हैं हम, पहले तो लिख लेते हैं हम divide two to both sides, ठीक है, समझ में आया? तो यहाँ पर टू एक्स है, two x divided by two हो जाएगा। यहाँ पर भी same twenty four divided by two हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे सॉल्व कर देंगे। टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर भी टू वन ज़ा टू एंड यहाँ पे टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, एक्स की वैल्यू आ रही है ट्वेल्व। क्या आई एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू आई है ट्वेल्व। ठीक है, समझ में आया, हमने कर दिया है सॉल्व, नंबर हमें मिल गया है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे the number is, the number is twelve. क्या है हमारा नंबर, नंबर है हमारा ट्वेल्व। ठीक है, समझ में आया तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो करना क्या है, हमेशा की तरह लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है। ठीक है, क्वेश्चन सिक्स हमसे क्या बोल रहा है, the length of a rectangle is twice its breadth. क्या बोल रहा है, जो लेंथ है रेक्टेंगल की वो ब्रेथ से क्या है, ट्वाइस है, दुगना है। समझ में आया? If its perimeter is sixty centimetre, अगर पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल क्या है, सिक्सटी सेंटीमीटर है, find the length and the breadth of the angle, rectangle sorry, find the length and breadth of the rectangle. तो हमें फाइंड क्या करना है, लेंथ एंड ब्रेथ रेक्टेंगल की। कर पाएंगे क्या? बिल्कुल कर पाएंगे। कैसे करेंगे? सबसे पहले तो हम क्या मान लेते हैं, ब्रेथ को बी मान लेते हैं। ठीक है, let the breadth be B मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि एक्स से हम बोर हो गए अभी। Let the breadth be B, हमने क्या मान लिया, ब्रेथ की वैल्यू हमें नहीं पता, फाइंड करनी है तो ब्रेथ को बी मान लिया है। उसके अकॉर्डिंग लेंथ क्या दे के रखी है, लेंथ क्या दे के रखी है बताइए जरा, क्या बोला है क्वेश्चन में, लेंथ क्या होगा, length of a rectangle is twice its breadth, तो क्या हो जाएगी लेंथ, टू बी हो जाएगी, ट्वाइस बोला है तो क्या हो जाएगी, टू बी। ठीक है, इतना समझ में आया। साथ में क्या दे के रखा है, पेरीमीटर, पेरीमीटर कितना दे के रखा है, पेरीमीटर हमें दे के रखा है सिक्सटी सेंटीमीटर। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, फॉर्मूले में पुट कर देंगे क्योंकि हमें लेंथ एंड ब्रेथ दोनों की वैल्यू चाहिए है। ठीक है, ये <clears throat> क्या आएगा formula, perimeter ऑफ रेक्टेंगल। पेरीमीटर दे के रखा है तो हम पेरीमीटर ही निकालेंगे, पेरीमीटर का ही फॉर्मूला पुट करेंगे। क्या होता है फॉर्मूला पेरीमीटर का? हमारा फॉर्मूला होता है टू लेंथ प्लस ब्रेथ, यही फॉर्मूला रहता है, ठीक है। इतना समझ में आया। पेरीमीटर हमें सिक्सटी दे के रखा है, हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, सिक्सटी लिख देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है टू, एंड लेंथ की इंफॉर्मेशन क्या मिली है हमें कि लेंथ ट्वाइस है ब्रेथ के, तो टू बी यहाँ पे आ जाएगा। एंड ब्रेथ को तो हमने बी माना है तो यहाँ पर भी बी आ जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। टू बी प्लस बी कितना हो जाएगा, थ्री बी हो जाएगा। एंड यहाँ पे टू है, बीच में है मल्टीप्लिकेशन का साइन, एंड यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सिक्सटी है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम क्या करेंगे, अब हमें क्या दिख रहा है, टू किस फॉर्म में है, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, इक्वल टू के इस तरफ लेकर आएंगे, डिवीजन फॉर्म में हो जाएगा, सिक्सटी डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ थ्री बी बचेगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं थ्री बी। टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, एंड यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। तो आंसर क्या आ रहा है, thirty is equals to three B. अब हमें क्या दिख रहा है, थ्री बी जो है, थ्री जिस किस फॉर्म में है, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, इक्वल टू के इस तरफ ट्रांसफर करेंगे, किस फॉर्म में हो जाएगा, डिवीजन फॉर्म में। तो थर्टी डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे, हमारी ब्रेथ क्या आएगी, थ्री वन ज़ा थ्री, एंड यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे ज़ीरो। तो टेन सेंटीमीटर क्या आ रही है, हमारी ब्रेथ आ रही है। बी कितनी आई, बी क्या थी, ब्रेथ थी, तो ब्रेथ कितनी आई है, टेन सेंटीमीटर। यहाँ पे हम लिख देंगे ब्रेथ, ब्रेथ को हमने बी माना था तो वो क्या हो गई, टेन सेंटीमीटर। तो लेंथ कितनी हो जाएगी, लेंथ तो ब्रेथ की क्या थी, दुगना थी, मतलब टू बी थी, तो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई बाय टेन कर देंगे, आंसर क्या आएगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। आया समझ में कैसे सॉल्व किया है हमने, क्या किया अभी, ब्रेथ एंड लेंथ दोनों निकाल दी है, जो कि हमसे क्वेश्चन में बोला गया था, ठीक है। तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question seven, seven times a number is twelve less than thirteen times the same number. क्या बोल रहा है, कोई भी नंबर हम मान लेते हैं, नंबर को हमने एम मान लिया, सपोज हमने नंबर, नंबर को क्या माना है, एम माना है, तो क्या बोल रहे हैं, सेवन टाइम्स अ नंबर, मतलब सेवन मल्टीप्लाई बाय एम हो जाएगा। नंबर को अगर हम एम मान रहे हैं तो सेवन टाइम्स, टाइम्स मतलब मल्टीप्लाई, तो सेवन मल्टीप्लाई बाय एम हो जाएगा। क्या बोला है, is twelve less than thirteen times the same number, वो बारह कम है, लेस देन मतलब कम है, बारह नंबर कम है किससे, थर्टीन टाइम्स, मतलब thirteen multiply by same number, मतलब एम की ही बात हो रही है। क्या बोल रहा है कि जो सेवन एम है ना, वो थर्टीन एम से कितना कम है? बारह नंबर कम है। समझ में आया? इसको हम अगर सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करें विथ एग्जाम्पल, हमसे बोला गया है जो फाइव है ना वो फिफ्टीन से कितना कम है? टेन कम है। जो फाइव है वो फिफ्टीन से टेन कम है, तो हम क्या करेंगे, इसको कैसे लिखेंगे? Fifteen minus five is equals to ten लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे ना। तो सेम हमें यहाँ पर भी करना है। हम क्या लिख देंगे, thirteen m minus seven m is equals to twelve, ऐसे लिख देंगे हम। समझ में आया? पहले नॉर्मल हमने एग्जाम्पल के थ्रू देखा, अगर हम सिंपल डिजिट्स की बात करते तो हम ऐसे लिखते, तो इसमें भी हमें समझ आ गया है ना कि कैसे लिखेंगे, तो हम लिख लेते हैं। सबसे पहले तो निकालना क्या है हमें नंबर, तो हम क्या मान रहे हैं, let the number be, let the number be m. क्या मान लिया हमने, नंबर को एम मान लिया है, ठीक है। फिर हम क्या लिखते हैं, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन देख के हमें क्या बनानी है, इक्वेशन बनानी है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। अब हमें क्या दिख रहा है क्वेश्चन के according, seven times the number is twelve less than thirteen times the same number. तो हम क्या करेंगे, thirteen times the same number मतलब थर्टीन एम कितना कम है, सेवन एम उससे कितना कम है, बारह कम है। थर्टीन एम से सेवन एम कितना कम है, बारह कम है। तो हमने दोनों का डिफरेंस निकाला तो क्या आया यहाँ पे, ट्वेल्व आया है। क्या आपको समझ में आया इसका मतलब क्या है? यहाँ पे बोला गया था seven times a number, seven times a number is twelve less than thirteen times the same number, ठीक है। हमने वैसे इक्वेशन बनाई है, हमें निकालना क्या है, वो नंबर निकालना है, मतलब एम की वैल्यू निकालनी है। तो अब हम क्या करेंगे, thirteen m minus seven m कर देंगे तो क्या आएगा आंसर, आंसर हमारा आ जाएगा यहाँ पे सिक्स एम एंड यहाँ पे क्या है ट्वेल्व। अब हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। Six m is equals to twelve है, हम ट्रांसपोजिंग मेथड के थ्रू अगर करें तो सिक्स एम हमें दिख रहा है मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, सिक्स को ट्रांसफ़र कर देंगे इक्वल टू के उस तरफ, मतलब आर एच एस साइड, तो क्या हो जाएगा, डिवीजन फॉर्म में चला जाएगा सिक्स, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय सिक्स। अब हम क्या कर देंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो एम की वैल्यू क्या आ रही है, एम की वैल्यू आ रही है ट्वेल्व। क्या आई एम की वैल्यू, एम की वैल्यू हमारी आई है ट्वेल्व। हमने वो नंबर फाइंड कर दिया है, क्या आ जाएगा, द नंबर इज टू, एम की वैल्यू टू आई है, द नंबर इज टू, ठीक है। आया समझ में? तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन।
कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question 8, the present age of a son is half the present age of his father. क्या बोल रहे हैं, जो प्रेजेंट एज है सन की वो हाफ है, हाफ है किसकी, उसके पापा की एज की हाफ है, present age of father's age. मतलब अगर हम माने, अगर हम मान ले, अगर हम मान ले let the present age of father, क्या मान रहे हैं, present age of father Y मान लेते हैं, ठीक है। अगर फादर की प्रेजेंट एज वाई है तो उसके सन की हाफ है बोली गई है, तो सन की क्या होगी, सन की क्या हो जाएगी, प्रेजेंट एज ऑफ सन पापा के हाफ है मतलब हाफ ऑफ वाई हो जाएगी। अगर वाई फादर की एज है तो हाफ ऑफ वाई किसकी हो जाएगी, सन की एज, क्योंकि क्वेश्चन में हमसे यही बोला गया है the present age of son is half the present age of his father, ठीक है। इतना समझ में आया। अब नेक्स्ट हमसे क्या बोल रहे हैं, नेक्स्ट स्टेटमेंट में हमसे बोल रहे हैं 10 ईयर्स एगो, मतलब अगर हम 10 साल पीछे चले जाएं, the father age was thrice as old as his son. क्या बोल रहे हैं, 10 ईयर्स एगो मतलब 10 साल पीछे जा रहे हैं हम, 10 ईयर्स एगो यहाँ पर लिख देते हैं हम 10 ईयर्स एगो, तो फादर की एज कितनी हो जाएगी, 10 साल अगर हम पीछे चले जाएं, आज फादर की एज वाई है तो 10 साल अगर हम पीछे चले जाएं तो वाई माइनस टेन कर सकते हैं हम, कर सकते हैं कि नहीं। बाय चांस हमसे बोला गया फादर की एज 50 है, लेकिन अगर हम 10 साल पीछे चले जाएं तो फादर की एज क्या होगी, 50 माइनस टेन कर देंगे हम तो 40 हो जाएगी। ऐसे ही किया है, अग-, अभी हमें, अ, नंबर्स में नहीं पता है फादर्स की एज क्या है, तो हमने वाई माना, तो 10 साल हम पीछे चले जाएंगे तो वाई माइनस टेन हो जाएगी फादर की एज। इतना समझ में आया। तो सन की एज क्या हो जाएगी, 10 ईयर्स एगो सन की एज क्या हो जाएगी, सन की एज अभी कितनी है, इतनी है, दस साल पीछे जाएंगे तो माइनस टेन हो जाएगा। तो बस ये दस साल पीछे की हमने डाटा निकाल लिया है। Father's age y minus ten and son's age half of y minus ten. इतना समझ में आया आपको? तो हमसे क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं कि ten years ago the father age was thrice as old as his son age. क्या बोल रहे हैं, जो फादर की एज थी ना वो सन की एज की कितनी थी, थ्राइस थी। मतलब सन की एज अगर one two y minus ten है तो जो सन, सॉरी अगर सन की age half of y minus ten है तो फादर की एज कितनी थी, फादर की एज थी थ्री वाई माइनस टेन। अगर सन की एज इतनी थी ना तो फादर की एज इतनी थी, ठीक है, समझ में आया। सन की age half y minus ten है तो फादर की एज क्या हो जाएगी, हमसे बोला गया तीन गुना ज़्यादा है। तीन गुना ज़्यादा है मतलब अगर या ऐसे समझिए y minus ten किसकी एज है, y minus ten father की टेन ईयर्स एगो की एज है, इतना समझ में आ रहा है आपको। तो y minus ten father की दस साल पुरानी एज है, हमें दी, दे रखी है, हमने अभी निकाली है, ठीक है, इतना समझ में आया। तो सन की एज कितनी है, सन की एज दस साल पुरानी हमें दिख रही है y minus ten इतनी दिख रही है, दस साल पुरानी एज हमने दोनों लिख दी है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ten years ago the father age was thrice as old as his son age. जो फादर की एज थी ना वो तीन गुना ज़्यादा थी किसकी एज से, अपने उनके सन की एज से। तो सन की एज इतनी थी, तो अगर हमें बराबर करना है तो यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि फादर की एज तो उससे ज़्यादा है, तीन गुना ज़्यादा है। तो अगर हमें सन की एज भी इनके बराबर करनी है तो यहाँ पे थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा क्या, समझ में आ रहा है आपको? क्या किया था हमने, फिर से समझा रही हूँ। Present age of father y था, हमने y माना, ठीक है। तो प्रेजेंट एज ऑफ सन कितना हो गया, हाफ ऑफ वाई, क्योंकि क्वेश्चन में ऐसे बोल रहा है। अब दस साल पीछे जाने की बात कर रहे थे, हमने क्या किया, प्रेजेंट एज से दस माइनस कर लिया, यहाँ पर भी दस माइनस कर दिया। तो फादर की एज क्या आई, y minus ten, and son की एज क्या आई, half of y minus ten, ठीक है, इतना समझ में आया। अब क्वेश्चन में बोल रहे हैं जब हम दस साल पीछे चले जाएंगे ना तो जो फादर की एज थी वो तीन गुना ज़्यादा थी सन की एज की, ठीक है। तो हमने सबसे पहले तो क्या लिख दिया, फादर की एज, फादर की एज एंड सन की एज लिख दी यहाँ पे, ठीक है, इतना समझ में आया। हमने फादर की और सन की एज लिख दी, ठीक है। हमें करना क्या है, दोनों को इक्वल करना है, बीच में इक्वल का साइन दिख रहा है, हमें इक्वल करना है। इक्वल करने के लिए क्या करना होगा, हमें पता है जो फादर की एज है तीन गुना ज़्यादा है सन की एज से, तीन गुना ज़्यादा है तो हम यहाँ पे इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे सन की एज को, करेंगे कि नहीं करेंगे? जब हम सन की एज को भी तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोनों की बराबर हो जाएगी। जैसे कि फादर की एज सिक्सटी है, ठीक है, सन की एज ट्वेंटी है, दस साल पीछे की बात चल रही है, ठीक है। फादर की एज सिक्सटी है, सन की एज ट्वेंटी है, ठीक है। अगर हमें दोनों को बराबर करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पता है कि फादर की एज जो है वो सन की एज से तीन गुना ज़्यादा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सन की एज से, तभी तो sixty is equals to sixty हो जाएगा। इतना समझ में आया? तो यही तो हमने करा इक्वेशन में भी, हमने क्या करा, हमें पता था तीन गुना ज़्यादा है फादर की एज, ठीक है, तो हमने क्या करा, तीन को मल्टीप्लाई कर दिया सन की एज से ताकि दोनों इक्वल हो जाए, क्योंकि हमें करना क्या है, हमें इक्वेशन को सॉल्व करना है और हमें पता है इक्वेशन में होता क्या है, इक्वल का साइन रहता है, इक्वलिटी रहती है, तो इक्वल करने के लिए हमने क्या किया, तीन को मल्टीप्लाई कर दिया। अब समझ में आया, आगे सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे, यहाँ पे आ जाएगा y minus टेन एंड यहाँ पे क्या आएगा, थ्री का मल्टीप्लाई हाफ ऑफ y से भी होगा, थ्री का मल्टीप्लाई माइनस टेन से भी होगा, इतना हमें पता है। तो यहाँ पे क्या होगा, three upon two y and three का मल्टीप्लाई जब माइनस टेन से होगा तो three multiply by ten thirty plus minus minus, तो यहाँ पे माइनस लग जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें यहाँ पे y दिख रहा है, हमें यहाँ पे थ्री अपॉन टू वाई दिख रहा है, ठीक है। हमें क्या करना है, लाइक टर्म्स एक तरफ करने हैं, तो कर देते हैं हम three upon two y minus y, क्योंकि प्लस फॉर्म में था इक्वल टू के उस तरफ, मतलब हमने किस तरफ ट्रांसफ़र किया है, आर एच एस साइड, तो क्या हो गया माइनस वाई, माइनस वाई हो गया, ठीक है। एंड यहाँ पर क्या है, माइनस टेन है। अब माइनस थर्टी को इक्वल टू के इस तरफ ट्रांसफ़र कर रहे हैं, मतलब एल एच एस साइड कर रहे हैं, तो प्लस थर्टी हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख देंगे प्लस थर्टी, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम सॉल्व कर देते हैं। हमें दिख रहा है y के नीचे कुछ नहीं है, डिनोमिनेटर में हम वन मान लेंगे, टू और वन का एलसीएम लेंगे, टू आ जाएगा कॉमन, एलसीएम क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा थ्री वाई एंड यहाँ पे सॉल्व करने पे आ जाएगा माइनस टू वाई, ठीक है। समझ में आया कैसे आया माइनस टू वाई, कैसे आया, हम कैसे सॉल्व करते हैं किसी भी नंबर को, हम कैसे सॉल्व करते हैं। हमें दिख रहा है यहाँ पे थ्री अपॉन वाई, ठीक है, three upon sorry three upon two y ऐसे दिख रहा है, और हमें पता है एलसीएम क्या आया है, एलसीएम हमारा आया है टू, तो हम एलसीएम को इक्वल टू के उस तरफ लिखते थे, तो यहाँ पर क्या करते थे, two multiply by one, two one सा टू होता है, यहाँ पर भी वन का मल्टीप्लाई हो जाता था, तो यहाँ पे आता था थ्री वाई, तो हमने यहाँ पे थ्री वाई लिखा है। सेम ऐसे ही यहाँ पे है वाई अपॉन वन, यहाँ पर क्या लिख देंगे, टू लिख देंगे, ठीक है। तो वन टू ज़ा टू होता है, यहाँ पर भी टू का मल्टीप्लाई होगा तो वाई मल्टीप्लाई बाय टू, तो यहाँ पे टू वाई हो जाएगा, तो यहाँ पर टू वाई आया। अब समझ आया कैसे आया है, ठीक है। आपको करना है नोट डाउन तो कर लीजिए नीचे वाला।
मैं रब कर देती हूँ। अब समझ में आया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। माइनस प्लस क्या होता है, हमें पता है माइनस होता है। थर्टी माइनस टेन करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्वेंटी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, हमें दिख रहा है, हमें देखना पड़ता है कौन सा नंबर बड़ा है, हमें दिख रहा है थर्टी बड़ा, उसके आगे लगा हुआ है पॉजिटिव साइन, तो ट्वेंटी ऑलरेडी पॉजिटिव साइन है, बीच में लग जाएगा इक्वल का साइन, ठीक है। इतना समझ में आया। अब देखिए, अब टू हमें दिख रहा है किस फॉर्म में, डिवीजन फॉर्म में, इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर कर देंगे तो हो जाएगा वो मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, मतलब ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय टू। तो यहाँ पे क्या है, three y minus two y, three y minus two y direct minus कर दे क्या, three y minus two y करेंगे, आंसर क्या आएगा, यहाँ पे वाई आएगा। तो वाई की वैल्यू क्या आ रही है, वाई की वैल्यू आ रही है twenty multiply by two forty. क्या आ रही है वाई की वैल्यू, वाई की वैल्यू आई है फोर्टी। वाई क्या था, फादर की एज। हमें क्या फाइंड करना था, what are their present age, तो प्रेजेंट एज ऑफ फादर क्या आ गई, फोर्टी आ गई है। क्या आई है प्रेजेंट एज ऑफ फादर, फोर्टी, ठीक है। तो सन की भी निकाल लेंगे। सन क्या था, हाफ ऑफ वाई था, क्या था सन की एज, यहाँ पर लिख देते हैं साइड में present age of father, Y थी तो क्या है यहाँ पे फोर्टी इयर्स, ठीक है। अब उसके बाद हमें और क्या निकालना है, प्रेजेंट एज ऑफ सन। हमें पता है हाफ ऑफ वाई है, मतलब हाफ मल्टीप्लाई बाय फोर्टी हो जाएगा। तो जब हम सिंप्लीफाई करेंगे टू वन ज़ा टू, टू ट्वेंटी ज़ा फोर्टी, तो यहाँ पे क्या आ रहा है आंसर, ट्वेंटी ईयर्स। क्या आ रहा है आंसर हमारा, ट्वेंटी ईयर्स आ रहा है, ठीक है। तो ये निकला है हमारा आंसर, ठीक है, समझ में आया। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू किया है, पहले ये नोट डाउन करना, फिर ये करना, एंड then फिर ये हमने क्या लिखा है, ये हमने आंसर लिखा है, ठीक है। समझ में आया आपको, कर लीजिए आप नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नाइन। क्या दे रखा है क्वेश्चन नाइन? क्वेश्चन नाइन हमसे बोल रहा है the sum of three consecutive multiples of two is eighteen. अगर हम कंसेक्यूटिव नंबर्स की बात करें कंसेक्यूटिव नंबर्स की बात करें तो वो क्या रहते हैं, हमें पता है x रहते हैं एंड उसके बाद x प्लस वन एंड उसके बाद x प्लस टू, यही रहते हैं, यही रहते हैं कि नहीं। लेकिन अगर हम कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स ऑफ टू की बात करें, किसकी बात करें, कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स ऑफ टू की, तो यहाँ पे टू एक्स हो जाएगा। मल्टीपल्स ऑफ टू बोला है मतलब two multiply by x, two multiply by x plus one, two multiply by x plus two, ये होंगे, ठीक है। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, हमारा आंसर आएगा यहाँ पे टू एक्स, ठीक है, एक आ गया टू एक्स, एंड यहाँ पे क्या आएगा, टू का मल्टीप्लाई एक्स से करा टू एक्स आएगा, बीच में है प्लस का साइन, टू मल्टीप्लाई बाय वन किया, यहाँ पे टू आ गया, टू वन ज़ा टू, ठीक है, इतना समझ में आया। नेक्स्ट भी सेम ऐसे ही हो जाएगा, टू का मल्टीप्लाई एक्स से किया टू एक्स हो गया, प्लस टू का मल्टीप्लाई टू से किया यहाँ पे फोर हो गया। तो हमारे कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स ऑफ टू क्या निकल रहे हैं, two x, two x plus two and two x plus four, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं कंसेक्यूटिव मल्टीपल्स ऑफ टू, ठीक है, ये हमने सॉल्व करके निकाला है। इतना समझ में आया। हमें क्या करना है, the sum of three consecutive multiples of two, three consecutive multiples हमने निकाल दिए हैं, ये क्या थे, three consecutive multiples of two थे, ठीक है। हमें क्या करना है, इनका सम करना है और हमें दे के रखा है सम क्या आ रहा है, सम का आंसर आ रहा है एटीन। तो हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड द नंबर्स, मतलब ये जो नंबर्स है ना ये हमें फाइंड करने हैं। इतना समझ में आया, कर लेंगे। सबसे पहले तो सम बोला है तो सम करेंगे, यहाँ पे लिख लेते हैं हम according to question, according to question क्या दे रहे हैं हमें, प्लस करने के लिए बोल रहे हैं two x plus two x plus two plus two x plus four is क्या बोला है एटीन, तो यहाँ पे इक्वल टू एटीन लिख देंगे हम, ठीक है। इतना समझ में आया। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, लाइक टर्म्स को एक तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे, मतलब टू एक्स प्लस यहाँ पे भी है टू एक्स साथ में लिख देंगे, यहाँ पर भी है टू एक्स ये भी साथ में लिख देंगे, ठीक है। और क्या बच रहा है, कॉन्स्टेंट्स क्या है, plus two plus four and यहाँ पे है इक्वल टू एटीन, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व कर देंगे। Two x plus two x plus two x कितना हो जाएगा, two plus two four, four plus two कितना हो जाता है, सिक्स हो जाता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सिक्स एक्स, ठीक है। इतना समझ में आया। देन फिर टू प्लस फोर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस सिक्स लिख देंगे। यहाँ पे क्या है एटीन।
अब हमें क्या करना है, हमें दिख रहा है सिक्स कांस्टेंट है, इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफ़र कर देंगे तो कैसे होगा, six x is equals to eighteen, यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ जाएगा नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा तो माइनस सिक्स कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, six x is equals to twelve, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, सिक्स एक्स हमें दिख रहा है मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, सिक्स को हम ट्रांसफ़र कर देंगे इक्वल टू के उस तरफ तो डिवीजन फॉर्म में चला जाएगा। कैसे होगा, x is equals to twelve divided by six, cancel out करेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो x की वैल्यू क्या आ रही है, टू आ रही है। जब x की वैल्यू टू आई है तो टू एक्स की वैल्यू क्या आएगी, टू मल्टीप्लाई बाय टू हो जाएगा। x की जगह हमने टू को पुट कर दिया क्योंकि x की वैल्यू क्या आई थी, x की वैल्यू आई थी हमारी टू, ठीक है, समझ में आया। तो टू एक्स की वैल्यू क्या आएगी, टू मल्टीप्लाई बाय टू कर दिया, हमारा आंसर क्या आ रहा है, फोर, ठीक है। देन फिर टू एक्स प्लस टू की वैल्यू क्या आएगी, तो x की वैल्यू पुट कर देंगे, two multiply by two plus क्या है, प्लस टू है, टू टू सा क्या होता है, फोर होता है, एंड यहाँ पे है प्लस टू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगी वैल्यू, ठीक है। इतना समझ में आया। नेक्स्ट हमें दिख रहा है क्या, टू एक्स प्लस फोर, क्या दिख रहा है हमें, टू एक्स प्लस फोर दिख रहा है, तो हम वैल्यू पुट कर देंगे again, two multiply by two plus क्या है, फोर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर प्लस फोर कर देंगे तो आंसर आएगा फोर प्लस फोर एट, ठीक है। तो ये हमने क्या निकाल लिए, हमने नंबर्स निकाल लिए, पहले आया है फोर, दूसरा आया है सिक्स एंड तीसरा क्या आया है, एट आया है, ठीक है, समझ में आया। तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन, कर लिया आपने नोट डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो क्या करना है आपको, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है। एम आई क्यूज़ में कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स भी ऐड है, extra topics in the sense थोड़ा लेवल अप करके मैंने क्वेश्चंस को पुट किया है, इसलिए एम आई क्यूज़ देखना आपका बहुत ज़रूरी है। उससे भी पहले आपको अपने अपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना ज़रूरी है, जिसके लिए आपको सारी वीडियोज़ देखनी पड़ेंगी जिसमें मैंने चैप्टर को बहुत ही अच्छे से समझाया है, ठीक है, समझ में आया। तो क्वेश्चन टेन हमसे क्या बोल रहा है, क्वेश्चन टेन हमसे बोल रहा है each of the two equal sides of an isosceles triangle is twice as large as the third side. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आइसोसेलेस ट्राइंगल बना देंगे। ये हमने क्या बना दिया, आइसोसेलेस ट्राइंगल बना दिया, जिसमें हमें पता है दोनों साइड्स क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं, ठीक है, इतना पता है हमें। यहाँ पर क्या बोल रहा है, each of the two equal sides of an isosceles triangle is twice as large as third side. मतलब ये जो जो इक्वल साइड्स है ना, वो क्या है, आ, क्या है ये, twice as large as third side. जो थर्ड साइड है ना, मतलब ये जो थर्ड साइड हमें दिख रही है, ये वाली थर्ड साइड, उससे भी क्या है, ट्वाइस है। ट्वाइस मतलब दो गुना ज़्यादा है। तो हम थर्ड साइड को क्या मान लेते हैं, let the third side be, let the third side be x. हमने थर्ड साइड को क्या मान लिया, x मान लिया। तो जो दो इक्वल साइड्स है वो क्या हो जाएंगी, ट्वाइस है तो ये भी टू एक्स हो जाएगी और ये भी टू एक्स हो जाएगी। इतना समझ में आया? क्योंकि क्वेश्चन में हमें यही दे के रखा है जो इक्वल साइड्स है वो ट्वाइस है थर्ड साइड के, तो ये दोनों टू एक्स हो जाएंगी क्योंकि थर्ड, थर्ड वाली साइड तो हमने एक्स मानी है, ठीक है। सो टू इक्वल साइड्स आर क्या हो जाएंगी, टू एक्स हो जाएंगी, क्योंकि क्वेश्चन में हमें ये बोल के रखा है, ठीक है। नेक्स्ट हमसे क्या बोला है, if the perimeter of the triangle is 30 centimetre, अगर ट्राइंगल का जो पेरीमीटर है वो क्या है, 30 सेंटीमीटर है, find the length of each side of the triangle. तो हमें क्या करना है, हर एक साइड की लेंथ पता करनी है, ठीक है। समझ में आया? तो गिवन क्या है, गिवन पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल, क्या दे के रखा है, perimeter of triangle is equals to 30 centimetre, यही दे के रखा है। और हमें क्या पता है, sum of all the sides किसके इक्वल होता है, पेरीमीटर के इक्वल होता है। तो पेरीमीटर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, perimeter of triangle is equals to sum of all the sides. सारे साइड्स को अगर हम सम कर लेते हैं तभी हमारा पेरीमीटर निकलता है, हमें ये पता है। तो पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल हम क्या कर देंगे, sum of all the sides, ठीक है। इतना समझ में आया। पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल हमें 30 दे के रखा था, ये हम उसके नीचे लिख देंगे, ठीक है। Sum of all the sides करना है, एक साइड है एक्स एंड दो इक्वल साइड क्या है, two x plus two x, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, x plus two x plus two x, ठीक है। एक्स मतलब वन एक्स है, one plus two three, three plus two five, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। एंड यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है 30। तो अब हमें क्या मिल रहा है, five x is equals to thirty. अब हमें क्या दिख रहा है, फाइव किस फॉर्म में है, मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में, इक्वल टू के उस तरफ जाएगा, किस फॉर्म में हो जाएगा, डिवीजन फॉर्म में। तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे, 30 डिवाइडेड बाय फाइव, एंड यहाँ पे क्या बच रहा है, एक्स बचेगा, ठीक है, क्योंकि 5 तो यहाँ पे ट्रांसफर हो गया। अब हम कैंसिल आउट कर देंगे, फाइव वन ज़ा फाइव एंड यहाँ पे फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, Six centimetre is equals to x. क्या आया? Six centimetre is equals to x. एक साइड क्या आ गई? सिक्स सेंटीमीटर, और दूसरी साइड क्या है? टू एक्स है, तो क्या होगा? टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स कर देंगे तो आंसर क्या आएगा? ट्वेल्व सेंटीमीटर, है ना। सेम एक और साइड है जो कि टू एक्स है, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे, six two multiply by six होगा, टू एक्स मतलब टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स, क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या निकली है? सिक्स निकली है। यहाँ पर भी सेम वही करा है, टू मल्टीप्लाई बाय सिक्स करा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ट्वेल्व सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है, समझ में आया। तो ये हमने क्या करा है, हमारी तीनों साइड्स निकाल ली है ट्राइंगल की, तीनों साइड्स क्या निकाल ली है? ट्राइंगल की निकाल ली है। Find the length of each sides of the triangle बोला था, एक आई है सिक्स सेंटीमीटर और जो दो इक्वल साइड्स थी वो क्या आई है? ट्वेल्व सेंटीमीटर आई है। आया आपको समझ में? तो आप कर लीजिए इसे भी नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? ठीक है। तो यहाँ पर होते हैं हमारे M I Qs most important questions complete. तो आपको क्या करना है, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर कर देना है, एंड जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट, ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये रहे हमारा, हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp. आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर में लेकर आने वाली हूँ वो अगर आपको पढ़ना है तो करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाकर Magnet Brains को कर देना होगा subscribe. Thank you so much.